नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। शिक्षकों की छुट्टी को लेकर सख्त हुए KK Pathak. 1275 पद के लिए दरोगा भर्ती परीक्षा में 6.61 लाख अभ्यर्थी होंगे शामिल। उत्तर बिहार के 11 जिलों में लगेंगे Smart meter. Chhapra में पहली बार होगा नेशनल स्कूल स्तरीय फुटबॉल प्रतियोगिता। 1975 के बाद सोनपुर मेला में फिर शुरू हो रहा मल्लयुद्ध। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। शिक्षकों की छुट्टी को लेकर सख्त हुए KK Pathak. बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा चयनित शिक्षकों की छुट्टी को लेकर बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के द्वारा सख्त रुख अपनाते हुए और एक फरमान जारी किया गया है। दरअसल KK Pathak की ओर से इस बारे में राज्य के सभी जिलों के डीएम को एक पत्र लिखा गया है और कुछ निर्देश दिए गए हैं, जिसके तहत यह कहा गया है कि अब व्हाट्सएप पर शिक्षकों की छुट्टी को स्वीकार्य नहीं किया जाएगा। ऐसे में शिक्षकों को अब छुट्टी का आवेदन भौतिक रूप से स्कूल में पहुंचाना होगा। इससे निरीक्षण करने वाले पदाधिकारी यह देख सकेंगे कि आवेदन किस तारीख को दिया गया है और किस तिथि को वह स्वीकृत किया गया है। वहीं KK Pathak की ओर से पत्र में यह भी कहा गया है कि इस बात की जानकारी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को दे दी जाए। Chhapra में पहली बार होगा नेशनल स्कूल स्तरीय फुटबॉल प्रतियोगिता। बिहार सरकार के कला संस्कृति एवं युवा मामलों के मंत्री जितेंद्र राय और खेल महानिदेशालय के डीजी रविंद्रन संकरन के द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर यह जानकारी दी गई कि आगामी 25 से 28 दिसंबर तक बिहार के Chhapra में पहली बार राष्ट्रीय विद्यालय प्रतियोगिता का आयोजन होने वाला है, जिसमें फुटबॉल प्रतियोगिता का आयोजन होगा। बता दें कि इस प्रतियोगिता में देश के सभी राज्यों से लगभग 35 टीमों के साथ 800 प्रतिभागियों के भाग लेने की संभावना है। दी गई जानकारी के अनुसार यह प्रतियोगिता जयप्रकाश यूनिवर्सिटी के कैंपस में खेला जाएगा। वहीं कुछ प्रतियोगिता मढ़ौरा में भी होगा। उन्होंने बताया कि इस प्रतियोगिता में पूरे देश के स्कूली बच्चों की टीम भाग लेगी। महिला पुलिस कर्मियों के लिए 545 थाना ओपी में होगा ये खास इंतजाम। बिहार सरकार की ओर से बिहार में महिला पुलिस कर्मियों की बढ़ती हुई संख्या को देखते हुए उनकी सुविधा के लिए 250 करोड़ रुपए खर्च की जाने वाली है। बता दें कि इस राशि को खर्च करने के लिए गृह विभाग की ओर से मंजूरी दे दी गई है। दरअसल इस राशि की मदद से बिहार सरकार की ओर से महिला पुलिस कर्मियों के लिए थानों और ओपी में बैरक बनाने का काम किया जाएगा। मालूम हो कि इन बैरक का निर्माण राज्य के 545 थाना और ओपी में किया जाना है। वहीं इस योजना पर करीब दो सौ छप्पन करोड़ तीस लाख रुपए की राशि खर्च की जाएगी। राज्य के 270 बड़े थानों में 20 महिला सिपाहियों की क्षमता वाले बैरक का निर्माण किया जाएगा। इसके लिए जी प्लस वन संरचना का भवन निर्माण किया जाएगा। बता, बता दें कि भवनों का निर्माण कार्य बिहार पुलिस भवन निर्माण निगम पटना के द्वारा पूरा किया जाएगा। उत्तर बिहार के 11 जिलों में लगेंगे smart meter. North Bihar power distribution company limited के प्रबंध निदेशक डॉक्टर आदित्य प्रकाश एवं नागार्जुन कंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड के बीच विद्युत भवन में कुल 24.73 लाख Smart meter लगाने हेतु अग्रीमेंट किया गया है, जिसके तहत बिहार के जिन जिलों में Smart meter लगेंगे उनमें पूर्णिया, कटिहार, किशनगंज, अररिया, सुपौल, मधेपुरा के नाम शामिल हैं। वहीं इसके अलावा एनबीपीडीसीएल के द्वारा भी Adani energy solution private limited के साथ सत्ताईस दशमलव नौ लाख Smart meter लगाने हेतु अग्रीमेंट किया गया है, जो कि गोपालगंज, वैशाली, सिवान, सारण और समस्तीपुर जिला में लगाया जाएगा। मालूम हो कि इन दोनों कंपनियों के द्वारा मीटर लगाने की शुरुआत वर्ष 2024 से की जाएगी और इस कार्य को पूरा करने का लक्ष्य जनवरी 2026 तक निर्धारित किया गया है। 1275 पद के लिए दारोगा भर्ती परीक्षा में 6.61 लाख अभ्यर्थी होंगे शामिल। 17 दिसंबर को आयोजित होने वाली बिहार दरोगा भर्ती परीक्षा को लेकर बिहार अवर लोक सेवा आयोग के द्वारा सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है। बता दें कि परीक्षा कुल 1275 पद के लिए आयोजित होने वाली है, जिसमें 6.61 लाख परीक्षार्थी शामिल होने वाले हैं। वहीं इस परीक्षा के लिए कुल 550 केंद्र बनाए गए हैं। मालूम हो कि यह परीक्षा दो पाली में आयोजित की जाएगी, जिसमें से पहली पाली की परीक्षा सुबह 10 बजे से दोपहर 12 बजे तक आयोजित की जाएगी, तो वहीं दूसरी पाली की परीक्षा दोपहर ढाई बजे से शाम साढ़े चार बजे तक आयोजित की जाएगी। बता दें कि अभ्यर्थियों को परीक्षा शुरू होने से डेढ़ घंटे पहले परीक्षा केंद्रों पर रिपोर्ट करना होगा। वहीं परीक्षा शुरू होने से आधे घंटे पहले गेट बंद कर दिए जाएंगे। अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र पर अपना एडमिट कार्ड और अपना पहचान पत्र लेकर पहुंचेंगे। 1975 के बाद सोनपुर मेला में फिर शुरू हो रहा मल्लयुद्ध। एक बार फिर से आप सभी को विश्व प्रसिद्ध सोनपुर मेला में मल्ल युद्ध देखने को मिलने वाला है। बता दें कि 15 और 16 दिसंबर को बिहार राज्य खेल प्राधिकरण के तत्वावधान में मल्ल युद्ध प्रतियोगिता का आयोजन किया जाने वाला है। मालूम हो कि इस प्रतियोगिता में कुल छह कैटेगरी होंगे, जिसमें महिला और पुरुष दोनों होंगे। वहीं जो भी प्रतिभागी इस प्रतियोगिता में जीतता है उसे कैश प्राइज और चांदी का गदा दिया जाएगा। इस बारे में बिहार सरकार के कला संस्कृति एवं युवा विभाग के मंत्री जितेंद्र राय, बिहार राज्य खेल प्राधिकरण के महानिदेशक रविंद्रन संकरन व डीएम अमन समीर के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस मल्ल युद्ध की शुरुआत सोनपुर मेला में वर्ष 1975 के बाद हो रही है। वहीं इस प्रतियोगिता में छह कैटेगरी में चार कैटेगरी पुरुष की होगी, तो वहीं दो कैटेगरी महिलाओं की होगी। ऐसे में इस प्रतियोगिता में पहले स्थान पर आने वाले खिलाड़ी को एक लाख रुपए दिए जाएंगे, वहीं दूसरे नंबर पर आने वाले प्रतिभागी को पचहत्तर हजार रुपए पुरस्कार के रूप में दिए जाएंगे और जिस प्रतिभागी के द्वारा बिहार केसरी टाइटल जीता जाएगा उन्हें करीब ढाई लाख की कीमत की चांदी की बनी हनुमान जी की गदा भेंट की जाएगी। मुख्यमंत्री स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड से लोन लेने वाले 1000 छात्रों को नोटिस जारी। बिहार सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना का लाभ उठाने वाले 1000 छात्र छात्राओं को चिन्हित किया गया है। बता दें कि ऐसे छात्रों को डीआरसीसी की ओर से नोटिस भेजा जा रहा, जो कि तीन नोटिस होंगे। ऐसे में अगर इस तीन नोटिस के बाद भी छात्रों के द्वारा राशि का भुगतान नहीं किया जाता है तो वैसे छात्रों के खिलाफ जिला मुख्यालय में सर्टिफिकेट केस दर्ज किया जाएगा। बताया गया है कि अभी भी वर्तमान में सैंतालीस छात्रों पर सर्टिफिकेट केस दर्ज कराने के लिए भेजा गया है। वहां से वैसे छात्रों को लीगल नोटिस भेजा जाएगा, जिसके बाद केस दर्ज किया जाएगा। मालूम हो कि कई छात्र ऐसे हैं जिनके द्वारा लोन लेने के बाद पंजीकृत मोबाइल नंबर बदल दिए गए हैं। हालांकि अगर छात्र शपथ पत्र के साथ सही जानकारी देते हैं तो वो इससे बच सकते हैं।
STET 2024 के लिए इस दिन तक भरे जाएंगे फॉर्म। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा STET 2024 को लेकर विज्ञापन जारी कर दिया गया है, जिसके तहत इसके लिए आवेदन करने की शुरुआत आज शाम साढ़े चार बजे से हो चुकी है। वहीं आवेदन करने की अंतिम तारीख 2 जनवरी 2024 तक निर्धारित की गई है। बता दें कि इच्छुक उम्मीदवार जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह बोर्ड द्वारा जारी लिंक पर H T T P S colon slash slash W W W dot B S E B S T E T दो हज़ार चौबीस डॉट कॉम पर जा सकते हैं। वहीं इससे जुड़ी किसी भी तरह की परेशानी होने पर अभ्यर्थी बोर्ड द्वारा जारी हेल्पलाइन नंबर नौ पाँच चार छः एक एक चार पाँच शून्य आठ एवं आठ आठ पाँच नौ सात छः चार एक आठ आठ पर संपर्क कर सकते हैं या इसके अलावा ईमेल आईडी STET दो हज़ार चौबीस help desk at the rate Gmail dot com पर भी अपनी परेशानी ईमेल कर सकते हैं। मुंगेर अंग महोत्सव में समा बांधेंगे बॉलीवुड स्टार। 16 और 17 दिसंबर को मुंगेर स्थापना दिवस के मौके पर आयोजित किए गए कार्यक्रम में कई फिल्मी कलाकारों के द्वारा समा बांधा जाने वाला है। वहीं इसके अलावा इस कार्यक्रम को लेकर पोलो मैदान में स्टॉल लगाने का कार्य शुरू हो चुका है। इस बारे में जिलाधिकारी अवनीश कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि अंग महोत्सव सह मुंगेर स्थापना दिवस पर इस बार बॉलीवुड के मशहूर सिंगर सचेत और परंपरा भी अपने मनमोहक और मधुर संगीत से समा बांधने वाले हैं। इन कलाकारों की प्रस्तुति सत्रह दिसंबर की शाम साढ़े छह बजे की जाएगी। वहीं इनके अलावा अन्य कलाकारों के द्वारा भी प्रस्तुति दी जाएगी। बता दें कि कार्यक्रम की शुरुआत पंद्रह दिसंबर की शाम कष्टहरणी गंगा घाट पर महाआरती से होगी और फिर सोलह दिसंबर को पोलो मैदान में सुबह आठ बजे प्रभात फेरी निकाली जाएगी। साढ़े बारह बजे पोलो मैदान स्थित मुख्य समारोह स्थल पर लगे स्टॉल का उद्घाटन किया जाएगा और शाम साढ़े पांच बजे से सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन होगा। मछली पालन में बिहार बना आत्मनिर्भर, मोहम्मद आफाक आलम। बिहार सरकार के पशुपालन एवं मत्स्य विभाग के मंत्री मोहम्मद आफाक आलम के द्वारा विश्व प्रसिद्ध सोनपुर मेला में एक साथ दो स्टॉल का विधिवत रूप से उद्घाटन किया गया और साथ ही इस दौरान कई किसानों को गाय खरीदने के लिए अनुदान राशि का पत्र भी दिया गया। बता दें कि इस दौरान मंत्री मोहम्मद आफाक आलम के द्वारा केंद्र सरकार पर हमला बोलते हुए कहा गया कि बिहार को क्या दिया जा रहा है, विशेष राज्य का दर्जा मांगा जा रहा, वह भी नहीं दिया जा रहा। उन्होंने कहा कि बहुत लोगों से वादा किया गया था कि बेरोजगार को रोजगार देंगे, लेकिन केंद्र सरकार की ओर से कुछ भी पूरा नहीं किया गया है, ये सभी लोग जानते हैं। दौड़ने के लिए सभी लोग रेस में हैं और सभी लोग दौड़ेंगे, लेकिन यहाँ महागठबंधन की सरकार बनेगी। अगर एक्सीडेंटल मौत हुआ हो या किसी इस तरह की घटना होती है तो जांच की रिपोर्ट आने के बाद उस रिपोर्ट के अनुसार सरकार उसे देखेगी। सभी किसान को जागरूक करने का काम किया जा रहा। जो बाहर से हमारे यहाँ मछली आती थी वह अब नहीं आती, बल्कि बिहार से बाहर मछली जाती है। मकान को लेकर शिक्षा विभाग ने जारी किया नया फरमान। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के निर्देश पर माध्यमिक शिक्षा विभाग के निदेशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव के द्वारा नवनियुक्त शिक्षकों को लेकर फरमान जारी करते हुए कहा गया है कि शिक्षकों को अपने विद्यालय के 15 किलोमीटर के दायरे में ही मकान होने का हलफनामा 31 जनवरी 2024 तक शिक्षा विभाग को देना होगा।
इसके साथ ही विभाग की ओर से यह भी स्पष्ट किया गया है कि जिन शिक्षकों के द्वारा निर्धारित समय तक हलफनामा विभाग को नहीं दिया जाएगा, उनका फरवरी 2024 का वेतन निर्गत कर दिया जाएगा और फिर हलफनामा जारी करने के बाद वेतन निर्गत किया जाएगा। मालूम हो कि आदेश शिक्षकों को हर हाल में मानना होगा। शौचालय सफाई टंकी से शराब की खेप बरामद। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से कई कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी शराब तस्कर के द्वारा नए नए तरीकों से शराब तस्करी को अंजाम दिया जा रहा। बता दें कि ताजा मामला बिहार के गोपालगंज के बैकुंठपुर थाना क्षेत्र के बहरामपुर दियारा इलाके का है, जहाँ गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस के द्वारा छापेमारी करते हुए शौचालय सफाई टंकी से एक हजार अस्सी लीटर विदेशी शराब बरामद की गई है। हालांकि इस दौरान शराब तस्कर भागने में सफल रहे। वहीं पुलिस के द्वारा शराब के साथ शौचालय की टंकी को जब्त कर लिया गया है। बता दें कि इस बात की जानकारी थानाध्यक्ष के द्वारा दी गई है। सीएम नीतीश की काशी रैली पर रवि किशन का तंज। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार 24 दिसंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी जाने वाले हैं। ऐसे में अब इसको लेकर बीजेपी सांसद रवि किशन के द्वारा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर तंज कसा गया है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार को मैं क्षमा के साथ कहना चाहता हूं, क्योंकि बहुत बड़का वाले लीडर है, आओ फरियाल। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी गरीबों के नेता हैं, कार्यकर्ताओं को मुख्यमंत्री बनाने वाले नेता हैं, इस देश को पांच ट्रिलियन डॉलर पर ले जाने वाले नेता हैं, उनसे नीतीश लड़ने आ रहे हैं। डेमोक्रेसी है, आइए लड़ाई करिए। ऐसे में इतना ही कहना चाहूंगा, आओ फरियाला महादेव की नगरी में देखल जाए, जहां भी जाना है जाए, पहले बनारस में प्रधानमंत्री से फरियाले। अरे बाबा रे बाबा, हम तो यही कहेंगे कि जिंदगी खंड खंड बा नीतीश बाबू। इस शख्स से मिलकर तेज प्रताप यादव हुए भावुक। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे और बिहार सरकार में पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव तब भावुक हो गए जब वह अपने जबड़े फैन से मिले। बता दें कि तेज प्रताप यादव के द्वारा अपने इस फैन की तस्वीर अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर भी शेयर की गई है। इस तस्वीर को पोस्ट करते हुए उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि आज मैं अपने जबड़ा फैन से मिला जिसने अपने सीने पर मेरा टैटू बना रखा है। इस असीम प्यार और सम्मान के लिए अंतर्मन से धन्यवाद। जीवन में सम्मान और प्रतिष्ठा का यह प्रतिरूप है जिसे आजीवन याद रखूंगा और इनके लिए हर समय किसी भी परिस्थिति में सहायता के लिए तैयार रहूंगा। बिहार के 50 लाख लोगों को अयोध्या ले जाएगी बीजेपी। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी के द्वारा बिहार के सभी दो विधानसभा क्षेत्रों से करीब 50 लाख श्रद्धालुओं को अयोध्या लेकर जाने वाली है। बता दें कि इसकी शुरुआत अयोध्या स्थित श्री राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के बाद होगी, जो कि 22 जनवरी 2024 को होनी है। मालूम हो कि यह कार्य बीजेपी की ओर से विश्व हिंदू परिषद और आरएसएस जैसे संगठनों की मदद से की जा रही है। वहीं इसको लेकर विहिप और संघ के कार्यकर्ताओं के द्वारा विधानसभावार लोगों को निमंत्रण देना शुरू कर दिया गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक हाल ही में विश्व हिंदू परिषद के द्वारा बिहार के सभी जिलों के पदाधिकारियों के साथ एक बैठक भी आयोजित की गई थी।
अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, सोनपुर मेला में अंतिम बार मल्ल युद्ध कब हुआ था? Option A 1970, option B 1975, option C 1980, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 1975। अगला सवाल, Chhapra में नेशनल स्कूल स्तरीय फुटबॉल प्रतियोगिता का आयोजन कब तक होने वाला है? ऑप्शन ए 18 से 25 दिसंबर, ऑप्शन बी 18 से 28 दिसंबर, ऑप्शन सी 25 से 30 दिसंबर, ऑप्शन डी 25 से 28 दिसंबर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 25 से 28 दिसंबर। अगला सवाल, महिला पुलिस कर्मियों के लिए बैरक का निर्माण कितने थाना और ओपी में किया जाने वाला है? Option A 500, option B 520, option C 545, option D 575। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 545। अगला सवाल, बिहार दरोगा भर्ती परीक्षा कितने पदों के लिए होने वाली है? Option A 550, option B 900, option C 1000, option D 1275। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 1275। अगला सवाल, STET 2024 के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख क्या है? ऑप्शन ए 2 जनवरी 2024, ऑप्शन बी 10 जनवरी 2024, ऑप्शन सी 15 जनवरी 2024, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 2 जनवरी 2024। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है आर एस अमरेश कुमार, गोनर शर्मा, रवि कुमार राम, रंजीत मिश्रा, रीता कुमारी, धीरज कुमार, बिट्टू कुमार, कौशल किशोर, उमेश ऋषिदेव, मोहम्मद सद्दाम अंसारी, ऋषिकेश शाह, मनोज कुमार, कुमार कौशल सिंह, बाबूलाल मरांडी, मोहम्मद शकीर हुसैन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, करो या मरो के मुकाबले में क्या भारत आज साउथ अफ्रीका के खिलाफ मुकाबला जीत पाएगी? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।